हेलो बच्चो स्वागत है आपका ओमेगा अनलाइन पे और आज आपका टेस्ट हुआ है नीट महोत्सों का फर्स टेस्ट है नीट्राइल फर्स टेस्ट इसमें आप कमेश्टी के कोश्चन डिसकर्स करेंगे तो देखते हैं कोश्चन नमबर 51 से नियो पेंटाइल ग्रूप नियो पैंटाइल गूर्प इमांड फाले चार आपसंने इसमें से बतारें नियो पैंटाइल क्या ह imagining यो पैंटा Candee पहले तो पांच कारव आनोना चाहिए इसको बोलते नियो पैंटाइव दोथा सीच त्री क्यों ये का वह अहां है को आपसर नमबर कौन सा? फोर देखो, नीओ पें टाइल 51 का आपसर नमबर फोर देखते हैं कोश्चन नमबर फिप्टी टू इं दे गीवन रियक्सल, दे प्रोडक्ट फार्म एज्ड प्रोडक्ट फार्म ये क्या है? आक्सिडाइजिंग एजिंट होता है यह यह एलकोईन को करता है कि इसमें एल्ली आइड में और एस्टू बनाता है क्या बनेगा एल्ली आइड फिप्टी टू का आपसे नमबर सेकेंड लिखते हैं कोस्टन नमबर फिप्टी थरी कि इसे हमनों कितल कितल के दिए क्यों की डूं की रियक्सिंण कराते है एक्सेस तरिक प्रेसंनं साफ ड्राउ और यह कोधन कितन कि रियक्सिंड कराते हैं एक सब्सक्राइं करा रए कि इने वाद तो क्या होता है यह बांसक्राइब निगेटिवा पॉस्टिव और है जोड़ दो आप यह O, देखो, O, और ये H, और ये O, CH3, इसको बोलते हैं हेनी कीटल, हेनी कीटल, अब फिर इसकी reaction इसी से करा हूँ, CH3, बोलते हैं, फिर ये प्लस को माइनस से, माइनस को प्लस से, ये हो जाएगा, माइनस और ये हो जाएगा, प्लस, अब और ये हो जाएगा, माइनस, तो ये हो जाएगा, प्लस, अब प्लस को माइनस माइनस को प्लस देदो, c, ये हो जाएगा, O, CH3, और ये O, CH3, ये हमारा क्या हो जाता है, कीटल, अब देखो कौन सा अपसर हो सकता इसमें यह तो हेमी यह हेमी कीटल होगा यह भी हीमी कीटल होगा यहां पर देखो यह हो सकता है कीटल और यह भी हो सकता है कीटल लेकिन यहां पर देखो यहां पर इस कार्बन से एक कार्बन दो कार्बन कार्बन अचाइश है दोनों कार्ब आटेस्ट है और यहां से देखो एक Carbon है या Carbon और एक Hydrogen है यह Eldehyde हो जाएगा और हमारा Ketone चाहिए यह देखो यहां से 2 Carbon Attacks है यह Ketone हो जाएगा यह क्या है Hemiketal को मैं कुन सा हो गया थर्ड 53 के आपसर नमबर थाड़ दिप्ते कोश्चन नमबर 54 देख लो इसके उगपर इस्टेटमेंट फास्ट दिया पिक्रिक एसिट इस्टॉंगर एसिट दन बेंजोईक एसिट सहीद आता पिक्रिक एसिट यह हमारा होता है यह होता है पिक्रिकेसिट और बेंजोईकेसिट यह होता है बेंजोईकेसिट इसमें माइनस बहुत जादा हो जाता है माइनस बहुत जादा हो जाता है अब माइनस बढ़ेगा तो इस दी किस्टेंद क्या होती है बढ़ती है तो इसकी इस्टेंद ज्यादा हो जाएगी पिक्रिक एसिट की तो पहला आपसें तो सही है स्टेट्मेंट इसकेंड देखते हैं पिकरिक एसिड वैल आज बेंजोइक इसड़ी इवम फाय्डलोजाम दोनों क्या एसिडिय दोनों यहिर्श है और दोनों आपर कर Earn करके दोनों क्या करेंगी है तो है और ह्यास देखों हमारा दोनों स्टेट्मेंट सख Circuit स्टेटमेंट फंस्ट इंक्रेंट बाध इस्टेटमेंट सेड़ेच जिली इस करेंट बोथ इस्टेफ्टमेंट आ थो नंबर 2 तो हायंग हायंग थेंगे हैँजण लो कि दिखते और कुस्च्छान न्बर 55 अ कह ड Ms. Currently on आप यह से नुमन रिट आप अगीवन कंपाउं यह से नवन का में आडर बताना तो रिएक्टिविटी आप यह से यह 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 होता है डारेक्टली परपूर्शनल होता है इस्टिबिल्टी आप कार्ब कर्टाइं इस्टिबिल्टी आप कार्ब कर्टाइं जो कार्ब कर्टाइं जितना ज़्यादा इस्टिबल होगा उसकी रिएक्टिविटी एसे न वन के टुवर्श उतनी ज़्यादा होगी तो इसका क्या बनो कार्ब कर्टाइं यह क्या होगया थ्री डिग्री कार्ब कर्टाइं और यह प्लस बेंजाइलिक कार्बो कटाइन, ये 2 डिगरी कार्बो कटाइन, तो हम देखते हैं, ये exceptionally क्या होता है, 3 डिगरी कार्बो कटाइन जो होता है, 3 डिगरी कार्बो कटाइन वो बेंजाइलिक कार्बो कटाइन से ज्यादा इस्टिबल होता है, आप लोगों ने लगाया कि सबसे जादा इच, का है इस्टेविल्टी हाप कार्ब का न पहले हो जाएगा सबसे जाधा फिर सेकशेंब फिर सबसे जादा ऐस्टेविल्टी आपकाग अलक धाग जादक यक्ट्वीटी का भी याद ही हो जाया रेक्टिविटी भी हो जाएगी 1, 2, 3, यह वो कौन सा अप्चान है, अप्चान नमबर सेटें, 1, 2, 3, देखलो एक बाद, देखते हैं, कॉश्चन नमबर 56, विच अमांग दा फालो इंज नाट एन इसेंशियल अमीनो एसीड, पहले इसेंशियल अमीनो एसीड का एक याद करने का जो एक निमूनिक है, बनाया जैसे, जैसे देखो, A, T, V, T, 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 M, ये एक निमूनिक बनाया हुने, क्या है एक इसेंशियल अमीनो एसीड, ये क्या है, इसेंशियल अमीनो एसीड, इसेंशियल अमीनो एसीड, याद करने का एक छोटा सा निमूनिक है, A, से हो जाएगा आरजनि, A, से आरजनि, T, से हो जाएगा ट्रिप्टोफें, V, से हो जाएगा वैली, और T, से हो जाएगा थ्रियोनिन, आइसोनिसिन, लाइसिन, लिउसील अटेन होते हैं तो यह हो जाएगा फिनाइल एले लिए और मेंठियो लिए और हिस्टी लिए टीवी टिल 10 पीम है जैसे मालो कोई छोड़ा बच्चा उसका एक्जाम हो रहा है तो उसके पैरेंट्स बोलने है ए टीवी टिल 8 पीम है बस टीवी 8 पीम तक ही देखना है तो यह से हो जाएगा आरजिनिल ट से हो जाएगा टिक्टोफों भी सो हो जाएगा वेलीन वीच ए हो जाएगा वेलीन टीज़ेगा ट्रीओर आई also isoleucine, l-soleucine, lysine, phenylalanine, methionine or histidine, arginine, tryptophan, valine, threonine, threonine, isoleucine, lysine, phenylalanine, phenylalanine, methionine, methionine or histidine, hystidine, यह हमारे क्या होगे, essential amino acid होगे, ठीक है, इनका याद करने का निमोन क्या है, एक टीवी तिल 10 पीम है, टीवी तिल 10 पीम है, एसे आर्जिनीन, टी से ट्रिप्टोफैल, टी से वैलीन, टी से थ्रियोनिन, आइसे आइसोलूसिन, यह से लाइसलूसिन, यह से लाइसिन, पी से phenylalanine, यह से methionine, और यह से histidine, कितने हैं देखो, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौ, दस, और यह 10 amino acid है, यह क्या है हमारे essential amino acid, अब इसमें से जो नहीं आओ, क्या होगा, नान essential होगा, देखो, lysine है, lysine है, histidine है, essential amino acid, l- ال- in, l- in, कहीं नहीं देख रहा, vpurpose, val abstra, valis, val episódio, valiset, valUND libraries, तो तो हमारे पास यह essential होगाया, यह essential होगां, यह L- in, l- in, धेखो इसमें किसी में नहीं है, L-in नहीं होगा, इसमें, तो यह क्या होगा, none essential amino acid, non essential amino acid, आप essential यारत करete, और नान इसेंशियल अपने आप ही पता चल जाएगा जो इसेंशियल में नहीं है वो नान इसेंशियल और इसेंशियल को याद रखने का यह निमोनिक है एक टीवी तिल टेम पीम है आर्जनीन ट्रिप्टोफान वैलीन थ्रियोनीन आइसोलीशिंग लुसिन लाइसिन नमर कों सोल जाइए हमारा थर्ड देख लोश्कों बार देखते कोश्चन नमर 57 है विडिजेशन इन्वाल इंवाल्विन कंप्लेक्स एन आई-COO-4 एन आई-COO-4 एन-COO-4 एन-COO-N-S-3-6 का पावर पावर प्लस-3 तौम सबसे पहले इसका निकालते अन-I-COO-4 का यह नई-COO-4 एन-COO-4 एन-COO-4 क्या होता नीट्रल होता है चीजो क्या है निट्रल लिजियनद है तो इसका पहले अक्षिडेशन नम्बर निकाल लोगे यस और यह 0 तो यह स्कॉल टू क्या हो गए आमारे पास जीरो यह आई हमारे पास क्या गया है है आई का अक्षिडेशन इस्टेट जी रो एनाई में निकल में कितने होते है एलेक्टान टून्टी एट पियो जाएगा 3D8, 4S2, 3D8, 4S2, अभी लेक्टान वरोल के आर्बिट में, यह हमारा क्या हो गया, 3D आर्बिटल, यह 4P, और यह 4S, और यह 4P, यह है, तो इसमें क्या करें, यह स्टॉंग फिल्ड लिगेंड भी है, यह क्या होता है, स्टॉंग फिल्ड लिगें, जितने भी कारबन और नाइक््रोजन डोनर होते हैं, वो क्या होते हैं, स्टॉंग फिल्ड लिगेंड होते हैं, यह क्या कराएगा, पेरिंग कराएगा, सबसे पहले तो 8 बर हो, 1,2,3,4,5,6,7,8, 8 अहिंए बर दिया, अब यह दोनों ये लेक् हमें कितने खाली चाहिए चार चाहर आप खाली चाहिए ऊदर अगया थे पूरा योग मैं हमार पार देखो यह चाहर आपिटर मिल गए एक येक और टीन पी-एक सो तीन पी किदना हो जाएगा P3 मतलब मैं इसको देखों यह आप्सन तो केंसिल हो गया है यह सकता है अब हम हुआ है और इसको देजो explored तोड़ी यगार का मला इसको हम रब कर रहे हैं, अब इसके साथ लेना चाहो ले सकती हो, यह का किदना है हमारा SP थे, इसका किदना है SP थे, अब हम इसका निकालते हैं, यहां पर सबसे पहले इसका आक्सिडेशन नमबर निकालो, यह हो जागा एक्स यह न्यूटर लीगेंड जीरो और यह प्लस त्री तो एक्स इसकल डू के आगया प्लस त्री कोवाल के कितना आगया प्लस त्री कोवाल कितना होता 27 3D 7 4S2 और यह कितना है प्लस 3 CO प्लस 3 तो 3 इलेक्टार निकाल दो इसमें से यह हो जाएगा 3D 2,1,3 3D,6 और 4S,0 और यह कैसा है NH3 क्या है NH3 होता है Strong-filled लीगेंड यह क्या कराएगा Pairing 1,2,3,4,5 ठीक है और यह हो गया 4S और यह हो गया 4P यह हो गया 3D यह हो गया 4S यह हो गया 4P इलेक्टार निकाल वरो इसमें 1,2,3,4,5,6 अब देखो हमें कितने खाली आर्विटल चाहिए 6 खाली आर्विटल चाहिए क्योंकि 6 लीगेंड है तो यह क्या कराएगा Pairing Strong-filled लीगेंड तो क्या कराएगा Pairing Pairing कराएगा तो देखो Pairing कराएगा तो 1,2,3,4,5,6 यह इसके साथ, यह इसके साथ, यह इसके साथ अब हमारे पाद देखो 6 आर्विटल खाली मिल गए 6 आर्विटल खाली मिल गए दो डी आर्विटल है एक S है और तीन P है 6 आर्विटल होग है तो हमारे पास hybridization कितना हो जाएगा D2 S P 3 D2 S P 3 D2 S P 3 D2 S P 3 S P 3 D2 है और यह D2 S P 3 आपसर नमबर कौन सा होगया 3 57 का आपसर नमबर 3 देख लो वा देखते हैं question नमबर 58 Which among the following order of energy subset is correct देखो इसमें हमें सारे सबसे सेम लग रहे है सबके 2 यह समें पूछ रहा है इसमें क्या element लगे और इसका energy का order हमसे पूछ रहा है तो क्या होगा energy of the orbital energy of the orbital energy of the orbital energy of the orbital का जब देखो जब same subseal होते हैं और उनमें अलग-अलग element होते हैं energy of the orbital in the same subseal same subseal same subseal energy of the orbital in the same subseal क्या होता है decrease if atomic number increase ऐसे अलग-अलग element है ना अगर उनका atomic number increase होगा और subseal सेम है तो क्या होगा energy decrease होगी क्या होगा energy of the orbital in the same subseal decrease decrease with atomic number atomic number increase अगर एक नमबर क्या हो रहा है atomic number increase कर रहा है अगर atomic number increase हो रहा है तो subseal अगर सेम सबसेल है तो इसकी energy क्या होगी होगी निए उसकी 현o कि अब इंरजी आप सब्सक्रों इंक्रेश करेगा तो कि इनर्जी सब्सब्सक्राइब तो यह और इंक्र इंट्रीश करहाएगा तो इनर्जी जाएगी तो यह आई एस टू, यहाई यह ऑई टू यह सब सब्सकुरा होति नबर के इंक्रीज होने से दिक्रीज होती है तो हमारा क्या हो जाये यह डीन का सब्सक्राब है फिर यहाई मैं टू यहका कोई फिर के टूए reminded सबसे ज़्यादा एनने ट्विस का और फिर के ट्विस का आप सब नमर कौन का हो गया फैस्ट एनर्जी आप द आर्बिटल इन द सेम सबसें डिक्रीज विद अटॉमिक नमबर इंक्रीज कि देख लो इबाद कि देखने क्वेशन नमबर फिक्टीन है कि इस्टाइटमान का क्रपोर है एटामिक नमबर 112 112 112 है यह यह अज़्य ही पताते हैं ग्रूप नमबर को आ ग्रूप नमबर को बताते हैं ग्रूप नमबर को यह कौन से गुरूप का हो गया बारह गुरूप का बारह का बारह में क्या तो जिंक कैडमियम यह जी और सी एक कार्पोरेंशियम क्या हो गया कार्पोरेंशियम है इतामिक नमबर 112 कि यूपीप यह क्या है अन अन पेंटें तो अन मतलब वन वन पीप से अब यह इसका जो लाश्ट डिजिट है दो यह किसको बताएगा गुरूप को बताएगा कि यह कौन से गुरूप का हो गया फिप्टीन गुरूप का अकशन समय कैसे नाइज कसे पारेंश करनाया कि ने शाट्र में पाएगा है यह इसे स्टेउमेंट डोनों सही है लोगष स्टिटमेन्ट और करया त आपसा अनमर 3 बोथ स्सक्राइब है जब सिर्फेन अण में 해야 okay जब तीन बिजित होती है ति उसमें तो हिसे होते हैं यह किसको बताते हैं को बताते हैं उसका कॉंट सा ग्रूप है जाहिए ऐसा ही लिए सु्का गर?", सैकने का हो जाईगा एक सा चार ऐंगा तो फॉर्ड का हो जाएगा तो चलते पॉस्च्टन नमबर सिस्टेई जंदल आउटर सेल इलेक्टानी कान्फिग्रेशन आफ एलकलाइन अर्थ मेटल एलकलाइन अर्थ मेटल मालो हमने कहा ले लिया सोदी इमेंगे लिया ठीक है अब इसका एलक्टानी कान्फिग्रेशन का घ् petits नमर्ष सेकेड़ एउलेजर्य चिंडल कि नमर्ष तूं अब क्रवन क्या होता है फिलूम देखते हैं कोस्चन नमबर यह देख लो इसको याद करने वाली सीजे हैं देखते ककौचेंट दोक्षिक्टी टो इस फालोंने नाट्ट ग्रीना ग्रीनाउस ग्रीनाउस क्या कॉनक्री होती ये सकत्तु ये सब कहाते है ग्रीनाउस गैसे होती है देखो co2 भी है water vapor भी है ozone भी है यह कह व्याज ग्रीमा ग्रीवाज गैस नहीं होती है नाट अध्यृज आप से नमबर कौन सा हो गया फोड यह सब क्या है फोड यह सब क्या है green house गैसे सब तो अब कर दो लिक्ते कोश्टन नम्बर 63 इस देखते कोश्टन नम्बर 63 मगनेटिक मोमेंट आफ यह फी प्लस तो यह फी प्लस तो यह फी काकिन ना हुता 26 3D6 इसका हमें आर्बीटर में वरो इसके इलेक्टान डी में कितने पाइफ फाइफ आर्बीटर एक दो तीन चार पांच छे कितने पैरी इलेक्टान है अन्पेर्ड इलेक्टान जो है हमारे अन्पेर्ड इलेक्टान कितने है चार और मेंग्नेटिक मुमेंट का फार्मूला क्या होता है बीयम का अन्टर रूट इन इन प्लेस टू यह हो जाएगा इन की वैलू कितने है चार एचार प्लेस दो किन्ना हो जाएग्टान रूट तॉन्ति फोर देखो अफसन नंबर पन सो हो गया थेड़र्यर रूट तॉन्ति फोर देख लो इसको इसको यहाख देखते question number 64 critical temperature critical temperature क्या आँचा temperature temperature below below which temperature below which gas can be can be liquefied liquefied by application by application of pressure critical temperature जिसके अंदर अगर gas है तो liquefied हो सकती है pressure apply करने पर critical temperature हो है temperature है जिस पर gas क्या है liquefied हो सकती है pressure apply करने पर अगर temperature critical temperature से ज़्यादा हो जाए तो gas को हम liquefied नहीं कर सकते हैं उस पर कितना भी pressure लगा है तो critical temperature होता है तीसी और critical temperature को present करते हैं 8A 27BR A और B क्या है wonder wall constant है A and B wonder wall constant है और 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 क्या है gas constant है कांसा हो गया हमारा 8A 27RB आप्सन नमबर सेकेंड 64 का आप्सन नमबर सेकेंड देखते हैं क्योश्चन नमबर 65 प्रोसेस उस्ट वर्ड प्रोसेस हम क्या बनाते है nitric acid home home signal home signal हो होल signal इसमें होता है fast gene और c2 h2 clean gas fast gene and ac clean gas तो इसका कौन हो जाएगा home signal से contact process contact process हम क्या बनाते है h2o 64 और डेकर प्रासेस से कुल्डरीन बनाते हैं तो और स्ट्वाल प्रासेस एक का कौन से हो गया एक हो गया फोर एक का फोर कौन से आपसर में दो आपसर में है बस यह कैंसिल एक कैंसिल अब देखो क्या क्या बी का कौन से हो गया थर्ड इसमें भी है बी का थर्ड इसमें भी है अब देखते हैं C contact process is to be so for C का पहला C का इसमें दूसरा है इसमें पहला तो आपसा नमबर 3 65 का कौन से हो गया आपसा नमबर 3 देख लो देखते हैं question नमबर 66 कि रेट highest boiling point among the high died 15 15 group के element के हाइड थैंजो 15 group ले मतलब nitrogen family के जो हाइड राइड है उनमें boiling point का आडर बताना है तो boiling point होता है directly proportional होता है molecular weight के molecular weight के अगर उसमें कोई इस पेसल तरह का allora जैसा हहाऊन बाढल हो गया इस तरह का कोई राउटरेक्शन तो यह बदल और पी एक्स त्री होगा है यह हमारे होगे नाइक हुजन फैंवली के हैड़ है अब नीचे की तरफ आएंगे तो मालीपूलर बढ़ेगा बढ़ेगा तो इसका बाइप बाइप सब्सक्राइब और इसका इसका बाइप सबसे धरी है फिर क्या होता है ना इसमा हाईडोजन बार्डिंग होती है हाइड्रोजन बार्डिंग की वेज़े से ये इसके बीच में आ जाता है इसका इसका बॉल्डिंग पॉइंट इन दोनों से क्या हो जाता है ज्यादा हो जाता है तो इसके बॉल्डिंग पॉइंट हमारा क्या हो जाएगा पिए एच्टिरी सबसे ज़्यादा फिर यस्ब एच्ट्री तुर्ट क्या जाता है हाइल डूर्टिन बॉइंटिंग की वाज़े से इन दोनों से ज़्यादा हो जाता है और हो जाता है एक उसके बाद एस एस थ्री फिर पीएच्टि यह हमारा बॉलिंग पॉइंट का आड़ है तो देखो इसमें में आड़र नहीं बताना बस बताना किसका ज्यादा होगा तो बी आई एस थ्री का सबसे ज्यादा होगा इस इसकोशन बाद आड़ यह हो गया हमारा से अगर देखतें कोश्चन नंबर देख लो इसको एक बार तो तो ते नेस्ट कोश्चन शिक्स्टी सेवन एं एक जामपल आप ना नार्कोटिक एनल जैसिक है कि इनए इस सजी और पुष्टा अंड़ें एक ःड़ologies कोडिएं है होड़ा कोडिएं यह क्या होते नार्कोटिक होगै यह क्यूत अ голृओंग कोडिएं होगया है क्यूसक्यक्र मार्फीन ऊच्वेरें च्लोगयाइं यह क्या होते नार्कोटिक होते हैं शेय रिजलि पि यह क्या होता है ट्रॉंकुलाइजर होता है ट्रॉंकुलाइजर तो यह हो गया नार्कोटिक हमें पूछा क्या नार्कोटिक तो क्या बचा हमारे पास एसप्री मोटी में नार्कोटिक एंटिवाटिक सेरे टोनीन और वैलियम यह क्या हो गया ट्रॉंकुलाइजर एसप्रीम क्या हो गया नार्कोटिक एनल्जेसिक हो गया 67 का 3 कि सिंपल कोश्चन है याद करने वाला है देखते कोश्चन नंबर 68 रेट आप नुक्लिओ फिलिक सबस्टिवेट एं रेलो यरीड हैलो एक इसका जो मेकेटियम होता हो नुक्लिओ फिलिक नियुक्टिम फिलिक नुक्लियो फिलिक्स सब्स्ट्यूशन बाइडिशन एलिमिनेशन इसमें क्या होता इसमें हमारे पार जैसे ही है यह है यहां पर सबसे पहले क्या होता है तो यह बाण टूटता इधर निगेटिव और इधर पॉस्टिव ठीक है और इसमें यहां से पॉस्टिव पर जांगे डिटक करता है तो हमारे पार्स क्या बन जाता है यह माइनस और यह सी यल और यह ओ एच तो यहां पर हमारे देखो क्या बन रहा है कार्ब एनायन बन रहा है इनायन बना ना इंटर्मीडियर्ट इंटर्मीडियर्ट क्या बनना चieg कर्भेल एनएन बन रहा है तो इसमें जो रिएक्टिबीटी देखते हैं न्युल्ग फिलिक्स यहां लिक लेते हैं reactivity towards reactivity towards nucleophilic substitution in eryolide डाइर्गली पर पॉर्पोर्शन होता है stability of stability of carbon ion stability of carbon ion और carbon ion की stability कैसे देखे जाती है minus है तो इसको minus M, minus H और minus I इसको stable करेंगे और plus M, plus H और plus I इसकी stability को क्या करेंगे कम करेंगे minus H, minus H stability को बढ़ाएंगे अब देखो इसमें एक minus M है यहाँ पर दो minus M है इसमें कोई minus M नहीं है यहाँ देखो तीन-तीन minus M है तीन-तीन minus M है तो minus M की बेलू ज़्यादा होगी अगर तो carbon ion की stability ज़्यादा होगी अगर minus M की बेलू ज़्यादा होगी तो carbon ion की stability ज़्यादा होगी जब कार्बो एनायन की स्टिवल्टी जाधा होगी तो सबसे ज्यादा होगी तो यही तो उनने पता है पर अपक्र ox एक्शन चु स्टिवल्टी ते करता है और कार्बो एनायन की स्टिवल्टी कैसे देखते हई – Engineering gio пр इस्टिविल्टी को बढ़ाते हैं, यहां धिए माइनस एम हैं यां कोई माइनस यह तो माइनस यह हैं ज़्यादा होगा इलेक्टान विछे बढ़ाएंगे इस्टिविल्टी को बढ़ाएंगे और एक्टिविटी को भी बढ़ाएंगे तो आपसर नमबर काउन सो आ जाएगा फूर कि यहां पर क्या होता है यहां पर देखो और यह यह बांड ऐसे रेजुनेंस करता रहता है यह इधर पूटेगा माइनस इसको बना देते हैं पर यह यास बनाते हैं कि अब यह यहां पर देखो कि यह डवल बांड मन जाएगा और यह तर नीगेटिव आजाएगा और यह को यह आज इस का यह बनने का कि और यह डबल बावन्ट हो गया अब जाएगान इस सब्सक्राइब करने ऍचे अ creator आजाएंग Commissioner and यह ने क्यर्ट सीर यहां से क्या होता है की इंच माडर् pó scrolling सोन निकल जाता है और यहां पर जाता है अब यह डबल सिंगर डबल सिंगर और यहां से यह सी यल माइनस लेकर निकल जाता है कि हमारा हो गया नीकलियो फाइल का सबस्टीप्सान हो गया कि 68 का कौन सो हो गया आफसे नमबर 4 कि देखते हैं कॉस्चन नमबर 69 फेनितल यही एथर होता है । यह एथाइल फेनाय ईथर को फेनितल बोलते है घ्री फेनाय इथर इसी को क्या बोलते है फेनितल देखो कुछा है एथाइल फेनाइली तर आपसर नमबर सेटेंड देखते हैं कोश्चन नमबर सेवेंटी इस्टेटमेंट फस्ट देखो जो बढ़ इस की तो सबस्तों इसेट criteria यह इस पर ग्लिकल ओंखोन आप इसे लेले किसी आरो है कि अ प्सक्रिच इंट करकुत करके तो फेल यूरिया-फर्मल्ड डेए-य। यूरियय। गेप बोफभर लिया-फर्म-डेजिन में क्या होता है यूरिया होता है कि बोथ इस्टेट्मेंट फार्स और सेकेंड आर करेक्ट आफ्टन नमबर थर्ड कि देख लो इसको कि देखते हैं कोश्चन नमबर सेवेंटीवन प्लॉट लॉट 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 भाई यह वर्टस लॉट फार्ड एडजार्प्षन आफे गैस अंधर सौरिट गिफ इस्टेट लैंग्ड इस्ट लोग बताना एक कोई थो कि नहीं हमारे पास समझाता है फ्रंग लिख एड जोर्चम आइसो थांस है एक्स बाई एम इसकोल टू उता के पी पे पावर वन बाई लिया इसको लॉग ले लो लॉग एक्स बाई एम लॉग के प्लस वन बाई एम लॉग पी अब यह हमारे पास क्या एक क्या बनेंगे क्यों आउस्क क्या हो न ये लॉग एक्स पाइब की अवह लॉग 10 जये लागिए लाग लाग पी आप इंडर्शाट्स बंधेना इस आप लॉग के पश्टिर इंट्र इंट्रसेप्ट कॉस्टिव पॉस्टिभ ये लाग ने कि है और स्लोप क्या है और स्टिक वन बाई यह यह क्या है टैन त्रीटा इसकोल टू यम इसकोल टू वन बाई तो हमारा स्लोप कितना जाएगा वन बाई यह सेविंटीवन का आपसर नमबर थाड़ देखते हैं निक्स वोशन सेविंटीटू वन पाइंट फाइव मोलल एक्वा सलूसन आफ यूरिया कंटेंग हमारे पास देखो इतना मोलल है हम क्या करें चारों आपसर को चिक कर लें किसकी मोललती इसके बराबर आ रही है हुई यह हमारा एंशार हो जाएंगा तो पहला देखते हैं 100 ग्राम यूरिया मोलल एल्काINO का फार्मूला क्या होता है सबसे पहले वेट आफ मॉलल एक्रप सलूट कॉल वेंट आफ स्लूवेंट बेट आफ सॉल्लेंट सॉलुअ देख रहां तो बूड़एं इसेंग रहत सब्सक्राइब कर देंगे यह हो गया दो किना दो मूलल आ गया हमारे पास हाना किना चाहिए यह 1.5 मूलल अब आपसर नमबर सेकेंड चेक करते हैं किना 90 ग्राम है और किना 500 ग्राम सॉल्वेंट है 500 ग्राम बुड़ेगे 1000 यह किना हो गया दो यह हो जाएगा तीस त्याइन अब तीस दुनिस साथ दो से दो कैंसिल यह हम कितना आ गया थिरी आ गया थिरी मूलल आ गया यह भी नहीं होगा अब थाड आपसर में देखो 500 ग्राम सलूसन दिया ह तो यह तो हो नहीं सकता यह भी नहीं हो सकता यह विए हमारे पास क्या बचा रहें किस्ट कर लो इसको भी फूर्टी फाइफ बाइशिष्टी पांसो ग्राम सॉल्वेंट गुड़े एक लागा कितना हो गया दो यह हो गया पंदरत तियां पैतालीस पंदरत चौक के साथ यह दो दूनी चार कितना आ गया मोलल्टी थी वाई टू मतलब वन पॉइंट फाइब मोलल कौन सा आ गया हमा गया है देखने नमर सेबेंटी थी विच वन आप दे फालव इंग कंपाउंड सो फ्रैंकल एज वेल है तो की दिपेक्ट ऐसा कौन सा कंपाउंड नहीं जिसमें दोनों प्रकार की डिफेक्ट पाई है फ्रैंकल डिफेक्ट भी स्वाट की दिफेक्ट भी देखो यह केसिय यह और अचल सिए याफिए यह इसा सब्रद दो क्या यह तेनों पिर इस एकसा सब्सक्राइब निजित लिए अधिजा आता और खोंग देपेग्ट बेबी आता है तो कौन सो और चोत्रा अग्जी वी आर एक ऐसा एक्जामपल है जिसमें सॉट्टिल इफेक्ट और फ्रेक्टल इफेक्ट दोनों होता है के देखते है कोस्टन नमबर सेबनिटीफोर आयनिक रेडियस के लग्रें अर इतना अइनिक रेडियस उन्हें दिए देखेशन नंबर तो इसका हमें क्या निकालने पहले रेशीयों इतालने है आर का टायन अन्यायन का ए प्लस और दी वायनिस आर के लिखतने। इसका लिख्या लिखाने हैं लिंटिंग रेडियस रेशियो देखते हैं कितना आता ही है आज कितना है जीरो पाइंट सेवन इंटू टेंटू पावर माइनस 10 मीटर और ये कितना है इंटू टेंट पावर माइनस 10 मीटर ये कैंसील हो गया यह हमारे पास क्या पच्छा सेवन ए एक जीरो बढ़ा तो इक्या हो जाएगा सेवन टी पॉइंट वन एट वन अब इसको डिवाइट करो सेवन टी को आएट वन इट वन से पांट वड़ाएक जीरो किनी बार जाएगा तीन इके नम तीन बते चौह और तीन एकनम तीन दो पाँच दस में से तीन गया साथ, नो में से चाल गया पांच यहां कैंद हो गया जीरो अब कितनी बार जाएगा मतला हमारा किलना रहा है 0.38 जो रेडियस रेशियो आ रहा है एक टाइन वाई के एनायन का हुआ रहा है 0.38 के लगा तो 0.38 कंडियर्यार्य इसका कोडनेशन नंबर पूच रहा हमें पता है जब रेडियस रेशियो पॉंट 1 45 से ज़्यादा या बरावर या पॉंट 2 25 से कम होता है तो क्यूंट नंबर कितना आता हैं ठीर रेडियस रेशियो अब यही वेल्यू अगर 0.0 0.225 से कम यह ज्यादा है और कम कितना 0.414 से कम आता है कितना तो क्वाइडिनिसन नंबर 4 अब हमारा आया कितना है 0.225 से ज्यादा और 0.414 से कम तो क्वाइडिनिसन नंबर कितना हो जाएगा 4 अब यह वेल्यू अगर 0.414 से ज्यादा या बराबर और 0.732 से कम है तो क्वाइडिनिसन नंबर 6 और 0.732 से ज्यादा या बराबर और 1 से कम है तो क्वाइडिनिसन नंबर आता है 8 तो हमारा कहा किस रेंज में आ रहा है इस रेंज में आ रहा है तो कोईटनेशन नमबर कितना हो जाएगा फोर हाफसर नमबर सेकेंड देख लोगे पर देखते कोस्चन नमबर सेवेंटी फाइव फार्दस सेल रियक्षन हमारे पास एक सेल रियक्षन दिग गई है इनाट की वैलू इतनी है टंप्रेचर 298 केलविन इस्टेंडर गिफ्स हमें तो मां इसमें कि निसाल निकाल ली होंगी किस से हो यह प्लेशू में भी प्लस है यफ्लेट्र निकाले है और और मिसमें जाघारा है यहां पर देखो चेंज कितने का रहा है जीरो से किसमे जा रहा है माइनस टू में तो दो का चंज आया एक की वेज़े से दो का चेंज तो जा रहा है यह स्टू होगे तो यह हो गया माइनस टू यह जीरो अब देखो एक की वाज़ेसे दो का चेंग दो की वाज़ेसे से दो का चेंग दो की वाज़ेसे जचार की हो जाएगा मतलब यहां प्षोर इलेटर इसले दो के लिए तो हमारे बगां का फॉल्च होगे नंबर आफ एक दो न आगी ऑन पास यन की वैलू आ गए, येफ की वैलू आ गए, टीनाट की वैलू आ गए, सॉल्व कर लो, डेल्टा जी नाट इसकोल टू क्या हो गया, माइनस यन, फोर, नाइन, सिक्स, फाइफ, डबल जीरो, और ये नाट की वैलू, वन पॉइंट सिक्स, एगए, ये हमारे पास हो जाएगा, माइनस, जीरो, जीरो, चार पच्चे, बीस, चार शेट, चोगी, दूश चब्श, और चार नौन, चार्टिस, सैटिस, चार नौन, चार्टिस, और दू, अन्टिस, ये आ गया, इन्टु, वन पॉइंट सिक्स, सेबन, अब देखो, ये हमारे पास को क्या लिख सकते है, माइनस, त्री, एट, सिक्स, इन्टु, वन पॉइंट सिक्स, सेबन, गूड़े, दस पे पावर, त्री, ये लिख सकते हैं, अब इसका, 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 मॉल्टिप्लाई करो, देखो, कितना आता है, इसका, इसका, सिक्स, पे पावर, त्री, इसको क्या लिख सकते हैं, you know, कई स जाएगा, जूल, अरूल, कौन से हो जाएगा, 0.66462, इसका, मॉल्टिप्लाई भावोगे, पॉइंट पॉइंट फॉर फॉर चैसो चुवाली दस्मनों च्छे दो किलो जूल पर मूलाएगा तो आपसन कौन सा हो गया सेकेंड 77 का 75 का आपसन नमबर सेकेंड देख लो एक बार देखते हैं कोस्टन नमबर 76 इस पालूएं इस्कृर्ट उप्षन पार राइड रलेशनसी बीटमें C P और C V आपकेंड 10 mol, कितना है 10 mol? आफ एन आईडियल है, cp minus cv is equal to क्या होता है, यह दा र, यहन क्या होते है, number of mol, cp minus cv is equal to कितना है, यहन कितना है, 10 mol, यह कितना हो जाएगा 10, र, cp minus cv is equal to 10, र, आपसा number first, 76 का आपसा number first, देखते हैं 77 number, देखते हैं, conclude, oxidation state of y WAT, in k minus four, बदाएगा ॐइगा जा अच, प्boards 1, अच, प् summस एक, पैस पनर, जीरो, x is equal to कितना होगा र, प्लस, से जेर नमब फिर्ट क्याहिदा, हो से नमब। आपसा number third, simple question है, 77, पिरेते हैं, question number 78, the method used to remove temporary hardness of water is clark method,, कि के Clark method तो पहले statement देखते हैं Clark method इसके पहले देखू hardness किसकी वज़े से होती है temporary hardness temporary जो hardness होती है bicarbonate of which temporary hardness लिए ते लिए निरिय ऍद इसकी वज़ें निरिय ने संग ऑप टमी उज़े होता है temporary hardness होती है और इसके ज़िए ठब्री हार्द नेस रिगोग करने का तरीका है अ क्लार्क मेंतिड क्या करते हैं इसमें इसमें हम ले लिए माले कैल्शियम बाइकार्बॉनेट इसे की बश्कत होता है तम्परेरियार्ड्नेस अब इसमें मिला दोते हैं स्लेक लाइड यह कहा है स्लेट लाइब दो अब यह मारे पास बन जाता है सिय यय सीञुटरी फ्लास्ट क्लाइब यह स्टू और ये सीजी योटे क्ली क्या होता है कि इंसयलुल होता है कि इंसाल भी रोता है इन वाटर नी तो वाटर हमारा अलग हो गहा है क्लार्व मैथर यह है तो दैम मैथर यूस्ट तु रूमुट टम्रेरी हाडने साफ अफ़ाटर क्लार्व मैथर इस्टेटमेंट फेल्ट साहिए इस्टेटमेंट सेकेंड देखो हाइडोजन है थ्री वाटर त्राइटम hy cacine in the Most Common ठ्राइटम मॉस्टमन नहीं होता है थ्राइटीम क्या होता है यह तो रेडीक यह अक्ति होता है यहक्ति Victoria ही होता है कि लिए है फ्राइट परोलने क्熱 बहुत अनीस्टिवल होता है इसमें जो प्रोट्यम होता है उं एकमन फॉर्म में पहाय ज statement first say statement second क्या गलत है statement first is correct but statement second is incorrect after number first देख्लो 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 question number 78 by 79 method match the metal given the list with their or given the list second identify correct option iron iron क्या होता मैगनिटाइड होता है iron cover क्या होता मैगनिटाइड एक कौन सा हो गया second एक कौन से option में हैं पहले में हैं और दूसरे में हैं मतलब यह दोनों cancel हो अब पहले आप दूसरा में से एक साही है अब देख्लो aluminum aluminum का क्या होता बाक साइड जो हमें अच्छे से पता होते हैं उनका बिला लोग बाकि अपने आप मिल लागा डी का अकांस हो गया first डी का फ़र्ष्ट देखो डी का फ़र्ष्ट इसी में इसमें डी का यह तो पहले cancel हो गया थे दोनों यह अब cancel हो गया तो हमारा counts option हो गया first बाकी बिया मिला सकते हो कापर का क्या होता कापर का होता मैला काइट और जिंक का होता कैला वाइड इसेवंटी राइन का अपसर नमबर फ़र्ष्ट गया अब देखतें एटी नमबर गया मास परसेंट अफ कार्बन इन गुलकोच गुलकोच शीच एस टोएल ओस हमें कार्बन का परसेंटर निकार नाया है परसेंटेज आफ कार्बन तो उस जिसका हमें निकालना है उसकी वैलू अपान टोटल वैलू गुड़े हंडड जिसका परसेंटेज हमें निकालना है उसकी वैलू उसकी वैलू कि इननी छै गुड़े बारा अपान टोटल वैलू उसका मालप्लाग रेट कितना होता है मालप्लाग रेट एक्स और सी एक्स और सी गुड सब यह हो गया जीरो अठारा चुब बातर और यह हो गया फोर्टी फोर्टी परसेंट आगे कौन सा हो गया हमारा अपसर नॉम्मर सेकेंड यह कोस्चन के टीवर है कि मैक्सिमम समय एक वा स्वा सालोसें पूछ रहा हैं से मांगद फालो के आपस क्या मांँ सबस्क्राइब रहा हैं इसा नोगों पेर होते हैं तो अगर डैस फेस में पूछता गैस की तो तो थी डिग्रीमान सबस्रेक्जादा फिर टू बीडिग्री में फिर एक स्वस्काइब्स में अगर है कि अगर की वेलू क्या है शी एस थ्री यह जैसे आर की वेलू क्या है शी एस थ्री तो हम क्या करें गे दो सो थे है और फिर फिर इनश्था थी अ सुद्ट आधार शंुह ⑩ है तो समय होसा था था दोसा थीस्त ये यह आधार रखना दोसो एकटीस य८्णों नियों धिवन सब्सक्राइब यह ओन मैं तो ही यह इनद मैं यांक है नहीं चत रहें त्परेस्था तो धर आप नाइटोजन तीन कार्वन से लगा हुआ है है कि कार्वन से अट्रेस्ट है तो यह थी डिडिजिया हो गया और यह थी डिजिदी वण डिजिदी और एक पूसर कहा है दम मैक्सीमुम बेशी के इस्टेंथ इनेक पर सलूशन हमां अ кровvant sabme cat is Meng smh Okay चाहिस सबसे में लिख्री सबसे जादा है तुमी सबसे जाना मिरेसे जाना कुछ देखना नहीं तो डिली आमने लिब जआ अपसे नमर कौण सबसे के inmg हुसे होता आखा देखते हैं question number 82 catalyst used in habit process for the manufacturing of ammonia habit process में M23H2 लेते हैं और इससे क्या बनाते हैं NH3 ammonia इसमें iron के आकसाइड लेते हैं iron oxide आरन आकसाइड लेते हैं और 500 degree Celsius temperature आपसाइड लेते हैं फाइनी डिवाइड आरन प्लेटिन अपसेस्ट वनेडियां फाइनी डिवाइड कापर फाइन डिवाइड आरन आपसाइड नमबर फर्स्ट यह क्या है है अब देखते हैं तो अगर इनके बीच में अगर यह जो दो मालिकूल आना यह देखो एक मालिकूल है अगर इसके बीच में बॉंड ना वने कोई भी बॉंड नहीं तो अगर बॉंड आडर अब निमारे पास अगर बॉंड आडर जीरो हो जाया है तो लिंकेज नहीं होगी नाट लिंकेज अगर जीरो तो को कि लिंकेंज North प्रज्एंट कि लिंक्एम्ट प्रज्एंट कि तो देखो किसका बांड़ कंड जीसे रहें कि इल्एंट llunood यो ज्याएंग दो वम्हेंट दो डुन जोन द!! इत Ogden वुआ इस नमबर हाफ एलेक्ट्रान अदका लिए कि यह उगल। इस सिग्मा स्टार वचल स्टीणा सिग्मा ठीडेरि शीक्रार मचल सासे विल to तो बाउंड ओडर क्या हूं कि इनके बीच में कि या expandly कि जुड़े होंगे तो यह इसमें किदने हो जाएंगे आठ अब इनको भरो इसमें एक दो टीन चाहर ज्यादा होगा एक चाहरी होना चाहर ठीक है आठ बरो एक दो टीन चाहर पांच चेट अगया निंकाल यह बाइंडिंग यह बाइंडिंग एंटी बाइंडिंग बाइंडिंग लिक्ता हैं अचाहर एंटी वाइंडिंग लेकरिक इसका है और यह इदर इसका है बाउंड ओडर कितना आई चा-टाइब राग्या जीरो तो इंके बीच में छिच्छी नहीं करनेगा, तो देखना बाउंड डादर निकालना छिसका बाउंड डाडर जीरो आजाके वो मालेकुल अग्जिस्ट नहीं करेखा अ- Till-цо arm देखते एक्टी four इंबर which of the following knot-louis-acid Vf3 Vf Vf Kitने electron है? छही electron है to electron की कम ही? electron deficient electron deficient क्या होगे? Lewis acid इसमें क्या होता है इसमें इसमें बैकेंट डी और्बिटल की वज़े से यह लूइस यह सी रोगते है इसमें लूइस एसिट डी टूगेंट बैकेंड डी और्बिटल यह तीन तो लूइस एकिन हवाए नाट पूचा था आपसर नम्मर प्रों इसमें क्या इसमें इसमें क्यान इसमें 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 no. 4 84 caption no. 4 देखो देखते हैं question no. 85 reaction इसके लिए हमें rate of reaction गाल लेको rate of reaction rate of reaction कैसे लिखते है माइनस d minus d s2 by dt इसके बीच में सब्सक्राइब इसके बीच में तो माइनस d s2 by dt is equal to plus 1 by 2 d h by dt देखो यह आप्षन कहां पर है माइनस d s2 by dt दोनों में माइनस है cancel यह उपर है दो नीचे होना चाहिए है यहीं भी cancel है यहाँ पर अगर नहीं लगाए कोई plus करने साथ तो मतलब प्लैस है यहाँ तो आप्टाइब कौन सो हो जाएगा थाड्य माइनस यहाँ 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 पी अचाहिए बॉन भाई टू गायव है उन भाई टू होता तो सभी यह जाता है यह कर्शन मर कौन सो हो गया थर्ड 85 का आपसा नमबर 3 सिपल कोश्चन है देखते हैं कोश्चन नमबर 86 हेट्रो साइक्लिक हेट्रो साइक्लिक क्या होते हैं हेट्रो साइक्लिक और जिसके साइक्ल में अगर साइक्ल में एक ही तरह के माल एक ही तरह का एटम है जैसे माल या कारवन है कारवन कारवन एक ही तरह है एक ही तरह एसको होँसाइक्लिक बोलते हैं आगर इसৌ सारी किया थे कारवन थे और यहीं बीच दॉमारा आकशी जना गया यह क्या गोजाता है हेट्टोसाइक्लिक हेट्रोसाइक्लिक, देखो, ये हेट्रोसाइक्लिक है, हेट्रोसाइक्लिक, इसमें स्रिफ कारवन-कारवन ही है, होमोसाइक्लिक, इसमें भी कारवन-कारवन, ये भी होमोसाइक्लिक, ये भी होमोसाइक्लिक, तो हमारा हेट्रोसाइक्लिक से ही एंसर आ गया, फैस्ट, हेरोम यह क्या है आजी मर्कुरेशन और दी मर्कुरेशन रियक्षण है इसमें हो तो क्या है एडिशन होता है एडिशन आफ यस्टू विदाउट डी अरेज्मेंट तो यह बहुत तूटेगा इतर निगेंटिव इतर पॉस्तिव यह हमारे पास हो जाएगा यहाँ तो हौ़ प्लस प्लस को म माईनस को प्लस देदो यहाँ पोट रिय nehmen gotta होगा हम ने क्या बोला without the arrangement addition of h2 होगा without the arrangement यहां से h plus और oh minus यह जूटेंगे यहां रख्या हो जाएगा c c c और यह फिनाइल और यह प्लस है तो यहां पे c oh और यह होगा है c c और यह होगा है c c और यह होगा है c c और यह है आपसर नमबर कौन सब्सक्राइब 87 का आपसर नमबर सेकेड शिंबल कोश्चन है कि देते हैं कुष्चन नमबर 88 को जा पिछ अब फाल्व इं सो कि टो इनाल टार्टो मेरिजम टा घ्रिजम के लिए क्लिए अलफा याप्लगर त्रिजिंट होना चाहिए बना लेंगे यह हो जाएगा डबल बांड ओ और यह प्लस इदर रहाएगा इसमें भी यह फाइड़न दो अलफा यहां दो और यहां चार अल्फा आड़न और यहां देखो मिनावी चार आलफा है प्टो चैनम ये हमारा begin मिल ला है मतलब टार्टो मेर्जन करेगा तो सब कॉन जाएगा तुभ तेम के लिए हम देखते हैं अलफा हाई crisis यह हमारा में फंक्षनल गुरॉप का यह इस से अठाट को क्या बोलते हैं एल्फा कारवन बोलते हैं इससे अठाट क्या होता है आल्फा हाइडूजेण होता है एटीएट का अब सा नहमर कौन तो झाएगा अच्छ उठा था भर यह कॉस्चन था देता है 89 नमबर which among the following will not show stereo isomergen stereo isomergen देखो A3 B3 यह A3 B3 यह क्या होता है यह A A3 यह भी show करता है A2 A2 और A2 यह क्या होता है coordination number 6 होता है यह optical ISO जैसे यह होता है A3 B3 A3 A3 A2 यह show करता है क्या stereo isomergen show करता है अब इसमें देखो PDC A4 A4 इसमें क्या है 4 लिए देखी टाइप क्या है देखो यह A4 क्या है 4 यह क्या है coordination number 4 coordination number 4 चारो लिए देखी टाइप क्या है तो इसमें कोई सिस्ट टांस भी नहीं होगा और इसमें इस्टिर्वियों आइसो नर्जम नाट पर जिम आपसन नमबर 4 59 का आपसन नमबर 4 क्यों क्योंकि चारो लिए एक ही तरह के है किसी को कहीं दे रखो कि कोई फरक नहीं पड़ेगा देखते हैं कोश्चन नमबर 90 एज्यूमिंग 75 परसेंट आइनाइजेशन विच आप दर फार्मिंग लेक्वर सलूशन वी लाएं हाईस्ट आस्मोटिक प्रेशन हाईस्ट आस्मोटिक प्रेशन आई वान्टा फेक्टर सी आर्टी आइस तो पहले से कंस्टेंट है आप सी देखो कंस्टेंट है कि 5 0 1 1. 0 0 0 0 2 1 0 0 0 c1 Yani कंस्टेंट हो गया थे यह ऐलू हमाराँ पास क्या आई सबी के लिए कॉंस्टेंट कॉंस्टेंट आज इनका नफिक है अब ओधिक हम्हारा क्या आ अगया directly proportional i आ गया है जिसका i ज्यादा उसका osmetic pressure ज्यादा ठीक है तो हम i की value निकालता है सबसे पहले आपसा number first को देखते हैं i की value के लिए i is equal to 1 plus n minus 1 alpha और n की value कितनी हो जाएगी इसमें 2al plus 3 और 3SO4 minus 2, n की value कितनी हो गई 5, n की value 5 रखता है i is equal to 1 plus 5 रखते है चार कितना है 75% alpha की value 75% 3 4 4 से 4 cancel i की value कितनी हो गई हमाने पास चार, वांटा फेक्टर कितना गई है चार वांटा फेक्टर चार आगे हब इसका निकालो second option का वांटा फेक्टर i की value इसमें कितने हो जाएगा 2 और एक 3 यह की value कितनी आ जाएगी 3 यह एक और यह दो मतलब CA प्लस 2 और 2CL माइनस 2 और एक 3 आएग तो 1 प्लस N माइनस 1 3 माइनस 1 2 और अलफा 75 परसेंट यह 3 यह 4 यह हो जाएगा 2.5 i की value कितनी हागी 2.5 और थर्ड आप्सन में देखते है थर्ड आप्सन थर्ड आप्सन चेक करो i की value i स्कॉल 2 वन N की value कितनी है 2 माइस 1 1 अलफा कितना 75% 75 यह कितना हो गया 25 तिया 25 चोग के 100 यह कितना आजाएगा देखो 4 यह देखो ऐसे कर दो उसको सीद्य 1 1 प्लस 75 75 3 by 4 यह हो जाएगा 0 पॉइंट जीरो चार सत्य अथाइस और चार पच्छे गूइस वन पॉइंट सेवन फाइफ आई की वैलू 1.75 और यह क्या यूरिया यूरिया के लिए आई की वैलू कितनी होती है वांटा फेक्टर वां तो सबसे ज्यादा वांटा फेक्टर हमारे पास किसके लिए आप आधर के लिए तो आस्मोट्यट प्रतर का अगर अगर लगा था तो सबसे पहले यह सब्से जादा पिर बढरी सब्से पहले सबका घॉन सबसे पहले कौन स व गोड़ा अगर आडर पूछता तो ही हम लगा रहे थे देख लो एक बर देखते हैं कोस्चन नमबर 90 बर identify wrong match wrong match बताना PCL 5 PCL 5 इसमें क्या hybrid orbital निकालें में तो क्या हो जाएगा 5 sigma 5 sigma 0 रोंपेर किन्ना हो जाएगा 6 किन्ना हो जाएगा SP 3D और इसका जो सेफ हो जाएगा geometry हो जाएगी हो जाएगा trigonal by pyramidal trigonal by pyramidal पहला तो सही है अब दूसरा देखते हैं इस को रफ कर देख लो एक बाद दूसरा option देखते हैं यक्सी एफ फोर यक्सी दो लोन पेर कि क्या बनना हमाय पास इसक्वायर यह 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 इसक्वायर प्लेनर कितना हाइबिड आइजेसन आ जाएगा इसका हाइब्रीड आर्विटल कितने होगए फोर सिगमा टू लोन पेर कितना होगए च्छे यह स्पी थ्री स्पी 3 फोर सिगमा टू लोन पेर च्छे यह स्पी 3 दी और इसके पहले पीसियल 5 में 5 सिगमा था ना ओभाइफ शिगमा था तो यह स्पी 3D हमीरगा उस्पी 3D हुआज स्पी कि माएफ फिसती अब इसका से ट्राहिच माईट ए इसक्वाइर फेवल्य के इसक्वाइर प्लेंड्र है सिंद एक दिवर क्वार का था इस्क्वार्ण जाएवा अब आप विए ओग surgeons आख़ गलत हो गया है इसक्वार पिरйमीडर दिया इस्क्वार प्लेणर होगा अब ॹ्रा 5 का देख लेते हैं लाप धूंद एक लोन पेर, यहां पर फाइब सिग्मा प्लस वन लोन पेर, किनना होजाएगा, 6, SP, 3D2, यह होजाता है, एक लोन पेर, कैसा दिखाएगे, सीशा से, तो मतलब यह सारे सही है, पहला, तीसरा, चोटा सही है, सेकेंड वाला, गलत है, यह कैसा होगा, स्कार प्लेनर होगा, और यह क्या लिखाए, स्कार प्लेनर, तो आपसा नमबर कौन सा हमारा सही हो जाएगा, सेकेंड, आपसा नमबर सेकेंड सही हो जाएगा, देखते हैं, कोश्चन नमबर 92, Solubility of AGCL having KSP, इतना, 0.001 solution, AGCL है, AGCL, यह टूटे का AG+, और CL-, इसकी हमें क्या दिये है, KSP दिया है, किनना, दो गुड़े 10 पर माइनस 10, माल लिए, S- हो गया, S- हो गया, S- की Solubility, आप इसमें, हमने 0.1 molar क्या मिला दिया है, KCL मिला दिया है, molar KCL मिला दिया है, तो इसमें CL क्या जाएगा, कामन आइन आ जाएगा, K+, और CL-, इसकी Solubility जो हो जाएगी, S- हो जाएगा, क्या हो जाएगी, S- प्लस C हो जाएगी, S- प्लस C हो जाएगी, अब, यहां पर KSP लिखेंगी, कैसी KSP स्कॉर्ट क्या हो जाएगा, S- और यह S- प्लस C, यह हो जाएगा, S- का स्कॉर्ट, प्लस C, और Higher Power जिसका होता, उसको Neglect कर देते हैं, Higher Power वाले को Neglect कर देते हैं, तो इसको क्या करेंगी, हम Neglect कर देंगे, तो हमारे पास क्या जाएगा, KSP, यहां देख लेते हैं, KSP स्कॉल्ट क्या जाएगा, S- C, KSP स्कॉल 2, KSP हमें दिया है, KSP कितना है, दो गुड़े, दस पर माइनस 10, दो गुड़े, दस पर माइनस 10, और S- अब पास कंसर्टेशन दिया है, 0.1, तो 0.1 को इधर ले आओ, कितना आगया, 0.1 इधर हो जाएगा, दस, दो गुड़े, दस पर माइनस 9, यह अगया हमारे पास, Solubility, येस, दस की बेज़ो, पहले Solubility किन दी थी, येस, फिर येस दस की बेज़ो, दो गुड़े, दस पर माइनस 9, दो गुड़े, दस पर माइनस 9, आपसर नमबर फर्स्ट, 92 का आपसर नमबर फर्स्ट, देखलो एक बार, इसको हमने यहां से यहां किया है, जगह नहीं थे, देखते हैं, नेस्ट कोश्चन, 93, वहन इनिशियल कंसेंटेशन आफ रियक्टिन इस डबल, देन हाफ लाइफ आप जीरो आडर रियक्शन, जीरो आडर हाफ लाइफ जीरो आडर रियक्शन का हाफ लाइफ का फार्मुला होता है, अगर इनिशियल कंसेंटेशन बढ़ेगा, तो इसको अगर डबल कर देंगे, तो आप भी डबल हो जाएगा, अपसर नमबर 4, इस डबल, डिरेक्ली प्रपोर्चनल है, तो इसको डबल करेंगे, तो दूसरा वाला भी डबल होगा, इसको डबल करेंगे, तो इसको डबल करेंगे, तो इसको कैसे लिख सकता है, इसको हम डिख सकता है, 2, CH3, COO- प्लस, Mg-2, Mg-2, इसके लिए हमें दिया है, इतना, और HCl के लिए, H+, और Cl-, इसके लिए दिया है, इतना, MgCl2 के लिए, Mg-2, और 2, Cl-, इसके लिए दिया है, इतना, हम से पूछा किसके लिए है, CS3, COH- के लिए, तो हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए, CS3, COO- और H+, चाहिए, यह हमें चाहिए, यह बाकी को चैन clean करना है, तो क्या करते है, Cl-, Mg, Mg, Cl, इसमें 2 से multiply कर देते हैं, 2 से multiply कर दो, तो यह हो जाएगा, 2s plus 2cl-, इसको 2 से multiply कर दिया, यहां भी 2 से multiply हो जाएगा, । यह हमारे पाद two cl और इसको minus कर दो trotro kel se two cl cancel इसको minus किया तो यह भी minus हो jाएगा यह value क्या हो जागी minus हो जाएगी तो two cl से two c l cancel mg से mg cancel अब यहां से हमारा क्या आ गया देखो यहां से हमारा आ गया two ch3 coo minus plus 2 h plus ओर हमें निकालना है इसके लिए तो इसके लिए जो आएगा उसको 2 से दिवाइड कर देंगे देखते हैं कितना है इसको जोड़ना एकना 187.8 अब इसमें 2 से multiply करो देहों किनना आता है 2 6 12 2 2 4 1 5 और 2 4 8 852 8 8 52 इसको जोड़ना और इसको घटाना है किनना 258 माइनस 258 इसको जोड़ना यह गया 8 7 2 9 8 5 13 के 3 8 1 9 1 10 इसमें से 258 गटा दो 258 258 0 माइनस करें ति यह जाएगा 8 और यह जाएगा 9 में से 8 गया 1 13 में से 5 गया 8 यहाँ से 9 में से 2 गया साथ कितना आ गया साथ आठ 781 गयासी दसमरों आठ इसके लिए आ गया 7 8 1.8 अब यह आ गया इसके लिए हमारा अब इसमें आप क्या करें 2 से डिवाइड कर दें तो हमारा इसके लिए आ जाएगा अब यह हो जाएगा दो से डिवाइड कर दो देखो कितना आता है इसके लिए तीन सो नभए जासमरों आपसा नमर कौन सा हो गया सेकेट 94 का आपसा नमबर सेकेड देखते 95 नमबर कि वेब नमबर क्रास्पॉंदिंग तो ट्रांजीशन विद इस्मालेश्ट बेवलेंध इन लाइन सीरिज लाइन सी जी दिए अनुक्षण क्या हो जाहिए इन थूकि आ रोनी चाहिए तो इस्मालेश्ट बेव लिक टो इसमालेश्ट बेवेव लेंद तो आगर यह कम चा 1 by lambda is equal to R z square 1 by n1 square minus 1 by n2 square और 1 by lambda क्या होता? 1 by lambda होता new bar यानी wave number 1 by lambda को क्या बोलते है? new bar यानी wave number wave number ही तो निकाला हमें देखो wave number यह जागा R z की value आइड़न के रिए किदनी होती है? 1 और यह जाएटा 1 by 1 का square 1 ही आएगा new bar is equal to कितना आगया हमारे पास? 4 new bar is equal to R option number कांसा हो गया? 3rd 95 का option number 3rd देखो इसबर देखते हैं question number 96 5 पैरा मैंगनेटिक नेचर आफ एलकिली मैटल स्लूट संधोर इन लीक्विड आमोनिया न c है सारे छीमेटल लिक्विट अमोनिया में डिजॉल वह के अमोनीट अइन देते हैं और अमोनीटिट इलेक्टार देते हैं और इनका पैरमंगेटिक निचप जो होता है होटा हमuldत रिलबिर के विज़े से क् för ऑसके और 96 अपसमें नमबर फॉस्ट कि देखते नाइटी सेवर नंबर कोशन है जल्दे लिए करते हैं अन्द बैसिसा वांडर वाल कॉंस्टेंट ए एंड बी टूगैस यस्टू और टू चूज दर करेक्ट स्टेक्टमेंट आप यह क्या होता है एक इसको करता है तर रिफर्जेंट फोर्स आफ अट्रैक्शन फोर्स आफ अट्रैक्शन फोर्स आफ अट्रैक्शन पित्मीन मौलिक्यृट और ये किस अब बी किसको रिवर्जन करता है वैलूम करेक्षर को हमसे पूछ रहा है ये S2 और O2 में इनका आडर क्या होगा तो हमें ये पता है A and B O2 के लिए दोनों ही जादा होते हैं S2 से ठीक है A और B दोनों की वैलू जो होती है O2 के लिए जादा होती है किसे S2 से देखो कहा है वैलू आप B more to while ये नहीं होगा वैलू आप B more for S2 वैलू आप बोथ B and A is more for S2 नहीं हो वैलू आप B वैलू आप बोथ A and B क्या बोला ए बी की दोनों वैलू ओ टू के लिए जादा होती है कि आपसर नंबर फोर नटी सेवन का आपसर नंबर कौन सो हो गया फोर देखते हैं 98 नंबर है नाइट्रोजन कंटेणिंग अरोमेटी कंपाउंड एक्स वैन डियक्ट विद यसन से एल्टू फो फो कंपाउंड बनाता वाई वैन वाई रियक्ट विद इससे बनाता फ़ाइब अने स्टेवल कंपाउंड जेट ठीक है तो हमारे पास एक हो बेंजीन है यान ओटू है इसकी रियक्ट अब किससे करा रहा है यह यह सी यल से ठीक है यह क्या कराता है रिडक्षण यह क्या कराता है रिडक्षण इसकी जिए अपर यह सी यह लिए सकते हैं यह तू और पलेटिनम भी ले सकते हैं यह सब रियक्षण करा कि क्या बनात यहां पे अनिस्टेबल प्रोडेक्ट बनता है बेंजीन डाइजोनियम कुल्राइड बनता है योट्सवाइज दाइजुनियम कुल्राइड आप क्या है का मैं जेडरी हैद बतवा य तूफा क travailleल लो करांका इसके इससे क्राद इससे करा दे नहीं ही आनिलीन से करांगे तो यह बनाता है ऐलोडाई ऐलोडाई चाले है एरेस्टो येल डबलगांड येल क्या होता आप पह一रा डैरेक्टिंग होता है पहिरा पोजीश्वन से आपके लग जाता है ये होता है ऐलोडाई ऐलोडाई अब इसी की रियक्शन अगर हम फिनॉल से करा रहते हैं फिनॉल से इसी की रियक्शन अगर हम फिनॉल से कराते हैं फिनॉल से कराते हैं तो हमारा ओरेंज डाई बन जाता है क्या मनता है ओरेंज डाई ओरेंज डाई तो हमारा यह नहीं पूछा यह बशल यह पूछा है रोड आई कौन सा होगा आपसा नंबर देखो कौन सा ऊंच कर रहा है इससे यह ना यह रेस्टू और इंज डाई आपसा नंबर कौन सा थर्ड नाइंटी एट का आपसा नंबर थर्ड अच्छा कोश्चन है देख विद बढ़ इतने कोश्चन नंबर नाइंटी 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 नाइंट हानुज करेंक्त इस्ट्रेक्श्चन अब टेट्ट्रा थाई निट आयन सबसे पहले थे अब ऍत्रफ्स पहले हमने पता करेंगे कि स्मय स्ट्रेसिंक्स होगी काई कोगी नाइन सब्सक्राइब करें तो इसका देसर नम्ब्र निकाले में पर एक्सपर जो उसका देसं देस को भाइलन से तो इसमें जब आप खेसर नंबर balance इलेक्टांट से कम आती है तो उसमें क्या होता है सिस और जोटा यह सब्सक्राइब जोर दो विगश्ट फाल को यह से जोिंग कर सैंट थे तुलिए उसके बाद ओ माइनिस पर माइनस माइनने डवल वांड ओ डबल वांड और वांड वी यह हमारा फांक्टाय क्वेट आयन मिलिए आपसे नंबर कौन से गड़िया इस logrो बहुत सारे क्से जने चाहरण पांच, पांच जैसा आजए ना इसमें, तीन तीज़या है, ठीका है? लेकिन इसमें निखेटी ट्राइट जॉस्त है, निखेटेव ठीच जाद है तलिखो निगेटीव बचर ज़ाइए है जuppooo वानी है है यह ने कॉन सा सेकेंड़ि कर द्यो Speech में की स्पाइड तो नहीं प्लस तो यहां प्लस फाइफ यहां प्लस फाइफ यहां प्लस फाइफ और इन पर जी रो जीरो, दो सलफ़ार पे 0, 0 और दो सलफ़ार पे प्लास 5, प्लास 5 देखते हैं नेग्स कोश्चन, हमारा लास्ट कोश्चन है वीच अमांद फालोइंग इस इंटैंसी प्रापर्टी, इंटैंसी प्रापर्टी इंटेंसी प्रापर्टी का होती है, सिस्टम की ऐसी प्रापर्टी होती है, जो उसमें रखे मैटर के मास या उसके साइच पे डिपेंड नहीं करती है, इंटेंसी प्रापर्टी ऐसी प्रापर्टी होती है सिस्टम की, जो सिस्टम में रखे, जो सिस्टम में जो मैटर रखा ह हुआ है उसके मास या उसके साइज पे डिपेंड नहीं करती है क्या है कि इंटेंसी प्रॉपर्टी ऐसी प्रॉपर्टी होती है सिस्टम की जो उसमें रखे मैटर का जो पदार्थ रखा हुआ है उसके मास पे और उसके मास और उसके साइज पे डिपेंड नहीं करती है तो इ independent of mass and size of matter, mass and size of matter, तो इसके एजांपल हो गया, specific heat हो गया, density हो गही, surface tension हो गया, viscosity हो गही, viscosity हो गही, refractive index हो गया, देखो, heat capacity, volume, density, density का है, entropy का है, यह extensive property है, volume भी extensive property है, heat capacity भी extensive property है, और यह density का है, intensive property, density हो गया, surface tension हो गया, specific heat हो गया, viscosity हो गया, refractive index हो गया, यह सब क्या होते हैं, यह सब होते हैं, intensive property, देख लो इसको, तो बच्चो यह आपके, neat monster का trial, first का question discuss हो गया है, मिलते हैं, next video में, thank you so much,